खुद से जीतने की जिद रख, तुझे खुद को ही हराना है। और तू भीड़ नहीं इस दुनिया की, तू भीड़ नहीं इस दुनिया की, तेरे अंदर भी एक जमाना है। जय हिंद साथियों, स्वागत है MK Sir Inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अपन 12th chemistry के सेकेंड चैप्टर यानी जो सॉल्यूशन या फिर विलयन, उस चैप्टर के जितने इंपॉर्टेंट Numericals हैं उन्हें हम एक एक करके उनका निपटारा करेंगे। वैसे ये वीडियो 3 से 4 पार्ट भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट Numericals बनते हैं और सभी Numericals को हम एक सिंपल वे में एक एक करके देखेंगे। आज के इस वीडियो में हम मोललता, मोलरता और मोल प्रभाज पर numerical देखेंगे। बाकी इसके आगे जो नेक्स्ट टॉपिक है। ओके मेरे प्यारे रसगुल्लों, तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, और इस बात की मैं गारंटी लेता हूं फ्रेंड्स, अगर आपने इनको बहुत ही ध्यानपूर्वक अच्छे से समझ लिया तो आ, आज के बाद कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक, चलिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि 5 ग्राम NaOH को 450 ml विलयन में घोला गया है। फिर कह रहा है कि विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो वैल्यू दिए हैं उनको रख लेते हैं और ध्यान से समझिएगा, इसी तरह आपको भी ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है। ओके, चलिए कह रहा है कि 5 ग्राम NaOH को, बोले तो दोस्तों ये हमने बताया को जहां पर दिया जाए इतने को, इतनी मात्रा को, इतने ग्राम को, ऐसा जहां भी बोला जाए स्मॉल डब्ल्यू होता है, यानी ये विलेय का भार होता है। अब विलेय क्या है, हमने बताया जिसको किसी चीज में घोलो विलेय, और जिसमें घोलो विलायक। तो विलेय का भार कितना दिया है फ्रेंड्स, ये दिया है 5 ग्राम, 5 ग्राम। आगे कह रहा है को 450 ml विलयन में घोला गया, यानी तो ये ml विलयन दिया है, यानी विलयन का आयतन पूरा दे रखा है दोस्त, किस किस में दिया है। ठीक, अब की बार देखिए इतने विलयन में घोला गया है। अगर जल में कहा था तो हम कैपिटल डब्ल्यू का वैल्यू लिखते, है ना, समझ में आया। लेकिन कहा है विलयन में घोला गया, यानी विलयन का आयतन दे रखा है, तो हो जाएगा ये 450 ml, क्योंकि भाई आयतन ml में ही तो होगा, है ना। फिर आगे सवाल में क्या कह रहा है कि विलयन की मोलरता ज्ञात करना है, इसको कैपिटल एम से ही दर्शाते हैं मोलरता को, तो विलयन की मोलरता आपको ज्ञात करना है यहाँ पर। अब देखिए विलयन की मोलरता के लिए जो फार्मूला होता है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा, कैपिटल एम बराबर होता है मेरे प्यारे रसगुल्लों, ध्यान से समझिएगा, होता है कि W बाई, ध्यान देना, W by M into V, ठीक, और गुणे एक हज़ार। ये किसके लिए होता है? ये होता है मोलरता। हाँ, मोलरता के लिए। अब मोलरता किसे कहते हैं, हमने इस पर वीडियो भी बनाया है कि एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को मोलरता बोलते हैं। एक लीटर, देखिए ये जो होगा दोस्तों, यहाँ पर ये जो होगा हमेशा एमएल में होगा, तभी यहाँ पर एक हज़ार होता है, अदरवाइज यहाँ पर एक हज़ार नहीं रहेगा जब यहाँ पर लीटर में लिखेंगे। लेकिन फार्मूला हमेशा यहाँ पर यही वाला रखना है, ठीक है ना, एक हज़ार लगा करके, क्यों जो भी दिया रहेगा हमेशा ऑल टाइम ये एमएल में ही दिया रहेगा। तो चलिए इसके मदद से हम मोलरता निकाल लेते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, मोलरता कैपिटल एम से दर्शाइए यहाँ पे, विलेय का भार कितना दिया है, कितना दिया है पाँच ग्राम, और एम, भाई साहब एम का तो मान दिया ही नहीं है, तो क्या करेंगे, अरे कुछ नहीं, चलिए सिंपल तरीके से निकालते हैं। NaOH है, NaOH है तो NaOH को ही घोला गया तो ये विलेय है, और विलेय का हम अणुभार कैसे निकालेंगे, Na यानी परमाणु भारों के योग को ही क्या कहते हैं, अणुभार कहते हैं। तो Na सोडियम कितना होता है, परमाणु क्रमांक 11, परमाणु भार 23 होता है दोस्तों, प्लस ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक बात करें तो 8, लेकिन परमाणु भार कितना होता है, 16 होता है, और हाइड्रोजन का परमाणु भार कितना होता है, 1 होता है। तो यहाँ से ये कितना निकल कर आया, छः तीन नौ एक दस की जीरो, उसके बाद दो एक तीन चार, तो ये 40 अणुभार हो गया। तो यहाँ पर हमने 40 लिख दिया। गुणे में विलयन का आयतन कितना दिया है, तो आयतन कितना दिया है दोस्तों, हाँ 450 ml दिया है, और उसके बाद गुणे में 1000। अब इसको हम काट देते हैं, क्या करते हैं, काट देते हैं, हाँ पाँच अठे कितना चालीस, और इसको आठ से इसको भी काट देते हैं, आठ एक कम आठ, आठ दूना दस, आठ पंजे चालीस, तो ये कट गया कितना एक सौ पच्चीस बार में, ठीक। तो यहाँ से जो m यानी मोलरता बराबर आया दोस्तों 125 बटे नीचे कितना है 450। जब इसको काटते हैं अपन तो ये आएगा m बराबर, तो ये जाएगा चार दूना आठ, चार तीन बारह, ज़्यादा हो जाएगा जीरो पॉइंट हाँ टू सेवन टू सेवन सेवन करके ऐसे चलेगा। तो ये इतना इसको लिखेंगे कि इसमें मोल प्रति लीटर में, क्यों मोलरता, यहाँ पे मोलरता है, मोलरता होता तो मोल प्रति केजी लिखते, तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई है ना, सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसकी तरफ हम रुख करते हैं। दोनों सेम पैटर्न है, बस थोड़ा सा चेंजिंग है। चेंजिंग कहाँ है वही समझते हैं। कह रहा है कि पाँच दशमलव आठ पाँच ग्राम NaCl को यानी सोडियम क्लोराइड को चार सॉरी दो सौ पचास ग्राम जल में घोला गया। अब देखिए अंतर दोनों में क्या था, यहाँ पर ml है, यहाँ पर ग्राम है। अब की बार कह रहा है जल में घोला गया है, तो यानी आयतन नहीं दिया है, और इस फार्मूले में आयतन की जरूरत भी नहीं होती है। कह रहा है कि चार दो सौ पचास ग्राम जल में घोला जाता है, या घोला गया है, तो विलयन की मोललता ज्ञात कीजिए। तो वैल्यू पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ पर ध्यान से समझना मेरे प्यारे रसगुल्लों, इसमें कितना दिया है, पाँच दशमलव आठ पाँच ग्राम दिया है, है ना। फिर कह रहा है कि 250 ग्राम जल में घोला जाए, यानी विलायक का भार अब की बार दे रखा है। तो भाई साहब कैपिटल जो डब्लू का वैल्यू है वो 250 ग्राम है विलायक का भार। तो क्या करते हैं, इसमें भी अणुभार निकालना ही पड़ेगा। तो भाई साहब हम N A, N A C L का अणुभार क्यों ना यहाँ से पहले ही निकाल लें। तो इसका अणुभार निकालते हैं, कैसे निकालेंगे, सोडियम कितना 23 है ना, परमाणु भार अभी निकाला यहाँ पे, सोडियम का परमाणु भार 23 होता है और क्लोरीन का होता है पैंतीस दशमलव पाँच। ठीक, वहां पर दिया रहेगा सवाल में Na कितना है, Cl कितना है, फिर अणुभार आप जोड़कर निकाल लेंगे। इसके लिए आपको घबराना नहीं है। ठीक, अब यहां से कितना हो जाएगा, ये पाँच तीन आठ हो जाएगा और ये पाँच हो गया, हाँ अट्ठावन दशमलव पाँच आ गया। अब चलिए इसमें देखिए, इसको भी M से ही दर्शाते हैं, मोललता मोलरता दोनों को M से ही दर्शाते हैं। तो फार्मूला जब लिखेंगे मेरे दोस्त तो M बराबर हो जाएगा W बाई M गुणे, अब की बार यहाँ पर कैपिटल W और यहाँ से गुणे में एक हज़ार, क्या लिखेंगे एक हज़ार। लेकिन ध्यान देना ये जो होगा ये किसमें, हमेशा ग्राम में रहेगा। ठीक, ये हमेशा ग्राम में दिया रहेगा तब ये फार्मूला लगता है। अब देखिए यहाँ से क्या करते हैं, इस फार्मूले की मदद से हम इस वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं, यानी मोललता निकालते हैं। तो चलिए इसमें क्या हो जाएगा, m बराबर, देखिए एक यहाँ से स्मॉल w का मान दिया है पाँच दशमलव आठ पाँच, ठीक, नीचे हो जाएगा m का मान कितना दिया है, तो दिया है अट्ठावन दशमलव पाँच। बात समझ में आई। अब इसको, इसके बाद विलायक का भार कितना दिया है, विलायक का भार दो सौ पचास और गुणे एक हज़ार यहाँ पर, तो यहाँ से कितनी बार में जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, चार बार में जाएगा। और ये दोस्तों ध्यान से समझिएगा, ये आपका अगर ऐसे में नहीं समझ में आता है, अगर दशमलव हटाना है, ऊपर सौ का गुणा कराएंगे, नीचे क्या होगा, नीचे एक अंक की वृद्धि हो जाएगी, यानी एक जीरो बढ़ जाएगा। तो इसको हम काटेंगे डायरेक्टली zero point one, zero point one ये कटेगा, ठीक है ना। इसको आप काट कर देख लीजिए, जीरो पॉइंट वन हो जाएगा। अब यहाँ से बचा क्या है, क्या बचा है, तो ध्यान से समझिएगा, m बराबर, m बराबर बचा कितना है, चार, यहाँ से चार का गुणा इसमें कराएंगे जीरो पॉइंट फोर मोल प्रति क्या होता है दोस्तों, केजी, मोल प्रति केजी यहाँ से ये निकालेंगे, ठीक है ना, ये चीज। अब जिनको नहीं समझ में आ रहा है दोस्तों कि ये पाँच दशमलव आठ पाँच और अट्ठावन दशमलव पाँच कैसे कट गया, भाई साहब सौ का गुणा ऊपर नीचे कराइए तो ऊपर तो हो गया पाँच सौ पचासी और नीचे क्या हो गया, नीचे हो गया यानी अट्ठावन और पाँच एक जीरो बढ़ गया, तो भाई पूरा पूरा कट जाएगा और बचेगा एक बटे दस। एक बटे दस का मतलब क्या, जीरो पॉइंट वन। तो यही चीज़ है, ठीक है ना, इसको ध्यान से समझिएगा ये किस तरह से आया है ना। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, और तीसरा क्वेश्चन भी मज़ेदार है। सारे के सारे क्वेश्चन आपके चार नंबर में पूछे जाते हैं। साथ में मतलब इसमें क्या है कि पूछ लेगा कि विलयन की मोललता से क्या समझते हैं, उसके साथ न्यूमेरिकल ऐड कर देगा, चार नंबर में पूछेगा। या फिर विलयन का मोलरता है, मोललता कुछ भी पूछे, या फिर मोल प्रभास किसे कहते हैं। और ये क्वेश्चन तो आया था आपकी बार भी, ये क्वेश्चन तो अब की बार भी आया था, ठीक। तो चलिए इसको देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि छत्तीस ग्राम जल और छियालीस ग्राम एथिल अल्कोहल तथा बत्तीस ग्राम मेथिल अल्कोहल को मिलाकर एक मिश्रण बनाया गया है, तो विलयन में प्रत्येक का मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए। चलिए पहले सबको हम अलग-अलग लिख लेते हैं। यहाँ पर जल की क्वांटिटी लिख लेते हैं, फिर क्या है, जल यानी एच टू ओ, ठीक। दूसरा कह रहा है, क्या कह रहा है कि ethyl, ethyl alcohol, ethyl alcohol कह रहा है फ्रेंड्स, तो यानी इसको लिखते हैं C two H five O H, ethyl alcohol. और दूसरा कह रहा है कि मेथिल एल्कोहल है, क्या है, मेथिल एल्कोहल। ये लगाने का एकदम एग्जैक्ट तरीका है दोस्तों, यही तरीका आपको अप्लाई करना है, ठीक। C H three O H ethyl alcohol, C दो होगा तो मेथिल एल्कोहल, सी एक होगा तो एथिल एल्कोहल। हाँ, इसी तरह methyl alcohol, ethyl alcohol, propyl alcohol, butyl alcohol, कोई भी मार दीजिए, ठीक। उसके बाद ठीक इस तरह से दिया रहेगा सवाल में आपकी। अब करना क्या है, करना क्या है ये ध्यान से समझिएगा। सभी के हमें भार की जरूरत है, सभी का जो भार ये दिया है, तो भाई साहब ये कैपिटल जो यहाँ से सॉरी स्मॉल जो डब्लू का वैल्यू दिया है मेरे रसगुल्लों, ये दे रखा है। सभी में स्मॉल डब्लू का वैल्यू इस तरह से आपका तरीका यही होना चाहिए लगाने का। ये 36 ग्राम दे रखा है जल, और ये दे रखा है भाई साहब 46 ग्राम, और उसके बाद ये दे रखा है आपका कितना, 32 ग्राम। अब सबके यम की ज़रूरत है, नहीं अणुभार की ज़रूरत है। अब देखिए अणुभार की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि हमें पहले मोलों की संख्या निकालना पड़ता है, तो सभी में एम के ज़रूरत है, एम के वैल्यू की। तो भाई साहब पहले हम सब में एम का मान कैसे निकालेंगे, जल है एच टू ओ है, ध्यान से समझिएगा, एच टू ओ है तो इसका हम अणुभार कैसे, दो आगे जाएगा एक और प्लस ऑक्सीजन आठ दूनी सोलह। तो दोस्तों इसमें जो एम का मान कितना आया, अठारह आ गया। इसमें कैसे निकालेंगे भाई साहब, सूत्र क्या है, C two H five O H है, तो इसका अणुभार कैसे निकालेंगे, दो आगे ले जाएंगे दोस्तों, कार्बन का बारह होता है प्लस पाँच आगे ले जाएंगे, हाइड्रोजन का एक होता है, प्लस ऑक्सीजन का सोलह होता है, हाइड्रोजन का एक होता है। तो इसको देखते हैं, ये चौबीस हो गया प्लस पाँच हो गया, ठीक ना, हाँ चौबीस प्लस पाँच, उसके बाद सोलह एक, ये सत्रह, तो सात पाँच बारह चार सोलह ना कि छः, उसके बाद दो एक तीन एक चार, यानी छियालीस आ गया। और इसी तरह इसमें निकालेंगे C S three O H है, तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसमें कार्बन का बारह प्लस तीन आगे लेके हाइड्रोजन का एक होता है परमाणु भार, और ऑक्सीजन का सोलह फिर हाइड्रोजन का एक, तो ये हो गया बारह प्लस तीन और प्लस सोलह एक सत्रह। अब ये कितना आया, सत्रह तीन बीस और बीस दस तीस, यानी ये भी कितना आया, बत्तीस आ गया। अब देखिए इसमें इसके बाद सबसे पहले इसका जो दिया रहेगा भार दिया रहेगा, ठीक है ना, सबका भार दिया रहेगा। इसके बाद सबका अणुभार आपको इस तरह से निकाल लेना है। फिर काम क्या है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है आपका, चार नंबर समझ लो अगर छूट गया तो दोस्तों गया, बर्बाद हो गया। इसमें क्या करेंगे मेरे रसगुल्लों, उसके बाद हम इसमें काम क्या है हमारा, हम मोलों की संख्या निकालेंगे। तो यहां से निकालेंगे हम क्या है कि निकालेंगे जल के मोलों की संख्या, ठीक। इसको मान लेते हैं, ध्यान दो इसमें थोड़ा हम इसको समझने के लिए मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है, समझने के लिए लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसे लिखेंगे जल के मोलों की संख्या लिखो या फिर ए के मोलों की संख्या लिख लीजिए, ऐसे ए के मोलों की संख्या। अब मोलों की संख्या यहाँ से निकलेंगे तो यहाँ से इसको निकालेंगे एन ए। तो ए के मोलों की संख्या कैसे निकालते हैं, मोलों की संख्या बराबर होता है भार बटे अणुभार। तो भार कितना है छत्तीस ग्राम, अणुभार कितना है, कितना है भाई साहब अठारह है, ठीक। तो यहां से कितना आया दो, एन ए का वैल्यू यानी ए के मोलों की संख्या दो निकल आया, दो मोल। इसी तरह निकालेंगे बी के मोल, बी के मोल लिखिए या फिर एथिल अल्कोहल के मोल। अब उतना लंबा कौन लिखे, इसलिए हम ऐसे समझने के लिए लिख दे रहे हैं। तो बी के मोलों की संख्या निकालेंगे दोस्तों यहाँ पर, तो बी के भार बटे अणुभार, देखो मोलों की संख्या वही चीज भार बटे अणुभार यानी छियालीस बटे अणुभार कितना है, अणुभार भी इसका कितना है छियालीस है दोस्तों, अणुभार भी कितना है छियालीस। तो ये कट गया, तो बी के मोलों की संख्या भी एक आया। अब तीसरा है सी के मोल, सी के मोलों की संख्या आप निकाल लीजिए। तो सी के मोल कैसे निकलेंगे, एन सफिक्स सी कर देंगे। तो सी के मोलों की संख्या भार बटे अणुभार, इसका भार कितना है बत्तीस ग्राम, अणुभार भी बत्तीस है। तो ये भी जो निकल कर आया वो कितना आया एक। ये अब देखिए है ना, ये कटा एक एक। अब निकालेंगे यहां पे कुल मोलों की संख्या।
कुल मोल। तो कुल मोल का मतलब दोस्तों पूरे विलयन में कितने मोल हो गए, तो जरा बताइएगा। दो प्लस एक प्लस एक यानी कितना हो गए, चार मोल। कुल मोल कितने हो गए, चार मोल। अब यहां पर निकालेंगे ए का मोल प्रभाज। अब कैसे निकालेंगे, यानी ए का मोल अंश, मोल अंश बोलिए या फिर मोल प्रभाज, ठीक है ना, मोल अंश बोलिए या फिर मोल प्रभाज, इसको बोल इस दर्शाते हैं एक्स ए से, या फिर एक्स करके यहाँ पर जल लिख दीजिए, एन करके जल, यहाँ पर ए, ए मान लिया तो ए रखिए। अब देखिए मोल प्रभाज बराबर क्या होता है कि मोल प्रभाज कहते कहते हैं किसी विलयन में, कहते किसे, ध्यान से समझिए, किसी विलयन में उपस्थित किसी एक घटक के मोलों की संख्या और उस विलयन में उपस्थित कुल घटक के मोलों की संख्या के अनुपात को अपन क्या कहते हैं, मोलों की मतलब मोल प्रभास या मोल अंश कहते हैं। लाइक that, जैसे समझ लीजिए, हाँ, जैसे समझाने के लिए आपको हम एक कास्केट बना दें, है ना। इसमें मान लेते हैं दोस्तों तीन मोल हैं, एन ए है और उसके बाद एन बी है, एन सी है। तो ए का अगर हम मोल अंश निकालना चाहेंगे तो ए के मोलों की संख्या तो ऊपर हो जाएगा एन ए और नीचे कुल मोलों की संख्या यानी N A plus N B plus N C, इस तरह से। समझ में आ गया ना कि किसी विलयन में उपस्थित किसी एक घटक के मोलों की संख्या तथा उस विलयन में उपस्थित कुल घटक के मोलों की संख्या के अनुपात को मोल अंश या मोल प्रभास कहते हैं। तो भाई साहब ए का कह रहे हैं तो ए के घटक के मोलों की संख्या को ऊपर लिखेंगे। ए के घटक के मोलों की संख्या ऊपर कितना था, दो था, और नीचे कुल घटक के मोलों की संख्या कितना है, चार है। तो भाई साहब इसको हम काट कर कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं दोस्तों कितना, एक बटे दो। कुछ करिए मत, ऐसे ही रहने दीजिए, काटिए मत। ये हो गया। अब दूसरा निकालेंगे, क्या निकालेंगे फ्रेंड्स, बी के, बी का मोल अंश या बी का मोल प्रभाज कहिए, मोल अंश मोल प्रभाज दोनों एक ही चीज है, ठीक। तो इसमें लिखेंगे एक्स बी, बी के मोल अंश में क्या वही चीज, भाई बी का कह रहे हैं तो बी के मोलों की संख्या, बी के मोलों की संख्या कहाँ गया, इधर रहा, और यहाँ पे नीचे अनुपात में नहीं बेटे में क्या जाएगा, कुल घटक के मोलों की संख्या, यानी नीचे सब में वही रहेगा। तो आंसर कितना निकल कर आया, वन बाई फोर, ठीक। इसी तरह निकालेंगे सी का मोल अंश यानी सी का मोल प्रभाज, सी का मोल प्रभाज यानी सी का मोल अंश निकालेंगे या मोल, ठीक ना, मोल प्रभाज या अंश बोलिए, वही चीज है सब में, ठीक। अब यहां से क्या करेंगे, इसको एक्स सी से दर्शाएंगे, एक्स सी से मतलब सी का मोल प्रभाज, या फिर आपने हमने कहा ना ए बी सी करके ना यही पूरा लिखो भाई, एक्स जल लिखो, एक्स एथिल अल्कोहल लिखो, एक्स मेथिल अल्कोहल, है वही चीज़। अब सी के घटक के मोलों की संख्या कहेंगे तो सी के मोलों की संख्या ऊपर रहेगा और नीचे कुल घटक के मोलों की संख्या, यानी फिर वही, यानी नीचे सब में कुल घटक के मोलों की संख्या आएगी और ऊपर जिसका कहेगा उसके मोल आपने जो निकाला है वो रहेगा। अब ऐसे चाहे चार दे दे चाहे पाँच दे दे, हमें क्या मतलब उससे। अब भाई दो दिया होता तो हम दो का निकालते, एक्स ए एक्स बी का निकालते, ठीक है ना। इस तरह से हम किसी भी विलयन में उपस्थित दो या दो से अधिक घटकों के मोल अंश या मोल प्रभास निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। यार आप लोग करते क्यों नहीं हैं, हमारे तो यही नहीं समझ में आता। आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, इतना पसीना निकल रहा है, ठीक, कि मेरे प्यारे रसगुल्लों की पढ़ाई अच्छे से हो जाए। और गुरु दक्षिणा के नाम पर बस इतना चाहते हैं कि आप लोग इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस वीडियो को शेयर करें, इस वीडियो को प्यार दें, सपोर्ट दें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और ऐसे मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care. तो आप इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए।